जहां पर 13 नौंबर कुत्ता प्रदेश की 9 वदान सबासीटों पर उपचुनाव होना है। कॉंगर्स और सपा में लंबे समय से खिचतान देखी जा रही है। तीन सीटों पर कॉंगर्स के प्रदेशी समाजवादी पार्टी के सिंबल पर चुनाव लड़ेंगे। प्रमोत कुष्णम ने लिखा कि कॉंगर्स को अपना दफ्तर और छंडा भी समाजवादी पार्टी को सौंप देना चाहिए। दरसल अकली शादव के एलान के बाद कयास ये लगाया जा रहा था कि जिन सीटों पर अभी समाजवादी पार्टी ने उमिदवार नहीं उतारे। उन सीटों पर उमिदवार को लेकर कॉंगर्स के उमिदवार हो सकते हैं और वही इस पर चुनाव लड़ेंगे समाजवादी पार्टी के सिंबल पर। तो उत्तर प्रदेश में विदान सभाव चुनाव में सभी सीटों पर सांकिल चुनाव निशान पर लड़ने पर बीजेपी ने कॉंगर्स पर तंच कसा पार्टी प्रवक्तार राकेश उतर पार्टी ने कहा कि एस पी ने कॉंगर्स को धोबी पच्छाड दाव दिया उन् कॉंग्रेश मुक्त का नारा भारती जन्ता पार्टी ने दिया था लेकिन उसको उत्तर प्रदेश में साकार कराने का काम अखिलेस यादो जी कर रहे हैं क्योंकि कॉंग्रेश ने जैसा मद्यप्रदेश में हर्याणा में समाजबादी पार्टी के साथ व्योहर किया आज समाजबादी पार्टी ने धोबी पच्छाड दाओं मुलायम सिंग यादावाला वो आज कॉंग्रेश पार्टी को दे दिया है और कॉंग्रेश पार्टी